जय हिंग दोस्तों, आज के सेशन में हम दस क्वेश्चिन करने वाले हैं जो कि आपके SSC के GDA एकजाम के साथ साथ और कई सारे कॉम्पिटेटिव एकजाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो ज्यादा समय न लेते हुए आएक वेश्चिन शुरू करते हैं, और आज इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसा है, डी वरुन, नेक्स्ट क्वेश्चिन कर लेते हैं, निम्मे से किस ग्रह को नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है, ए शुक्र, बी प्रिथवी, सी बुध, डी मंगल, और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसा है, बी प्रिथवी, नेक्स और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसा है A. Can you meet? Next question कर लेते हैं निमी में से किस ब्रह के पास एक भी उप्रह नहीं है? A. Mangal B. Budh C. Shukra D. B. और C. दोनो और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसा है D. B. और C. दोनो ठीक है दोस्तों ये बात आपको कमेंट सेक्सन में जरूर बतानी है कि आप दस प्रशन में से कितने का सही उत्तर दे पाए है Next question कर लेते हैं आकार के अनुसार सौलमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? A. Budh B. Uranus C. Prithwi D. Mangal और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसा है A. Budh Next question कर लेते हैं Prips Mission भारत कब आया था? A. वर्शुणी सो चालीस B. वर्शुणी सो बयालीस C. वर्शुणी सो चीालीस D. वर्शुणी सो सैंतालीस और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसा है B. वर्ष 1942 Next question कर लेते हैं Muslim League द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कब मनाया गया था A. 16 अगस्त 1946 B. 15 अगस्त 1946 C. 14 अगस्त 1946 D. 17 अगस्त 1946 और इस प्रशन का बिल्कुल सही आंसा है A. 16 अगस्त 1946 ठीक है दोस्तों Next question करने से पहले आपसे एक request है यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं है तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें Next question कर लेते हैं खेडा सत्यागरह का नीतरित्व किस ने किया था और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसा है Next question कर लेते हैं भारत में सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन है और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसा है और इस प्रशन का बिलकुल सही आंसा है C. 58.9% ठीक है दोस्तों आज के सेसन में बस इतना ही यदी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल के सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें थान्यवाद